Hello everyone, welcome back to my channel this side Siddhi. And आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ कि फाइनली जितने भी स्टूडेंट ने IGNOU ma history में जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है, तो आज की क्लास में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप लोगों को कौन सा असाइनमेंट बनाना है, किस तरीके से असाइनमेंट बनाना है, क्योंकि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का यही डाउट है कि मैम हमें कौन सा वाला असाइनमेंट बनाना है। तो यहाँ पर मैं आज की क्लास में आपको ये चीज़ क्लियर करने वाली हूँ। साथ ही साथ हम ये भी देखने वाले हैं कि यहाँ पर जो असाइनमेंट आपको देखने को मिल रहा है इसमें से कौन से ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्हें जनवरी 2024 वाले स्टूडेंट को कौन सा असाइनमेंट प्रिपेयर करना है और जिन्होंने अभी जुलाई 2024 में यहाँ पर एडमिशन लिया है तो आपको कौन सा असाइनमेंट बनाना है। रही बात, मैं आपको फर्स्ट ईयर के साथ साथ सेकेंड ईयर का भी असाइनमेंट यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि सेकेंड ईयर में अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपको तब भी कौन सा असाइनमेंट और किस तरीके से बनाना है। बिना वीडियो को स्किप करें वीडियो के अंत तक बने रहिए, ताकि हम आज की क्लास में ये प्रॉपर तरीके से हम देखने वाले हैं कि आखिरकार असाइनमेंट बनाते वक्त आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो जितने भी स्टूडेंट ने भी जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है इग्नू में, और यहाँ पर अभी आपका जो असाइनमेंट है, जैसे कि आप सभी जानते हैं, अब जो आपका कोड है वो होगा MAHI, ठीक है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट ईयर से यानी जून 2023 से इन्होंने आपके ma history का जो सिलेबस है उसको चेंज कर दिया है। अब हमें यहाँ पर 4 की जगह आपको टोटल 6 सब्जेक्ट करने होंगे, यानी कि अब आप चाहे फर्स्ट ईयर में हो चाहे आप सेकेंड ईयर में हो, आपके पास अब टोटल 6 सब्जेक्ट है। 6 सब्जेक्ट का एग्ज़ाम आपको देना है, 6 सब्जेक्ट का असाइनमेंट आपको बनाना है। आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें बेशक सेमेस्टर वाइज लिखा है, बट आपका जो एग्ज़ाम है वो ईयरली बेस्ड ही होगा। डन। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि आपको असाइनमेंट कौन सा बनाना है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जो ये वाला लिंक है जुलाई 2023 से जनवरी 2024, यानी कि जितने भी स्टूडेंट ने जनवरी 2024 में एडमिशन लिया, जिनका एग्ज़ाम अभी दिसंबर 2024 में, आप सभी को फर्स्ट ईयर में ये सारे असाइनमेंट बनाने हैं। और जैसे कि आप सभी देख सकते हो, आपका जो सब्जेक्ट का कोड है MHI 101, 2, 4, 5 और 6 और 7, ये टोटल 6 सब्जेक्ट है जो आप सभी को फर्स्ट ईयर में कवर करने हैं। इसको आपको स्टडी करना है, इसी के आपको असाइनमेंट बनाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों ही लैंग्वेज, आपका जो भी लैंग्वेज होगा उसके अकॉर्डिंगली आप अपने असाइनमेंट को प्रिपेयर कर सकते हो। अगर आप में से कोई भी सॉल्व असाइनमेंट लेना चाहता है तो सॉल्व असाइनमेंट आप सभी को मिल जाएंगे, तो उसके लिए आप इस नंबर पे WhatsApp कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको नोट्स के साथ साथ PAID Classes, अगर आप में से कोई ma history कर रहा है फर्स्ट और सेकेंड ईयर के अकॉर्डिंगली हिंदी और इंग्लिश मीडियम में क्लासेस, नोट्स और असाइनमेंट अवेलेबल है। बाकी की अपडेट आप इस नंबर पे WhatsApp के मैसेज के थ्रू आप बाकी की अपडेट ले सकते हो।
तो ये तो हमने बात कर ली कि जनवरी 2024 में जो जितने भी स्टूडेंट ने एडमिशन लिया था, आप लोगों का एग्ज़ाम दिसंबर 2024 में, और आप सभी को जो अपना असाइनमेंट है अभी सितंबर से सबमिट करना शुरू कर देना है, ठीक है। सितंबर मतलब अगस्त से भी कर सकते हैं, अगस्त सितंबर, और पूरी कोशिश करना कि अक्टूबर तक आप अपने असाइनमेंट को सबमिट कर देना। जितने भी स्टूडेंट ने जनवरी 2024 में यहाँ पर एडमिशन लिया है, ये सारे असाइनमेंट पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, आपको लिंक कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे जनवरी 2024 की, यानी कि अभी जितने भी स्टूडेंट ने जनवरी 2024 में एडमिशन लिया है, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है, आप लोगों का भी असाइनमेंट आ गया है। बट येस, जैसे कि आप देख सकते हो कि आपके फर्स्ट ईयर के ये सारे कोड हैं, लेकिन अभी आपका सिर्फ एक ही असाइनमेंट को पब्लिश किया गया है। अभी आपको मैं यहाँ पे क्वेश्चंस भी दिखाने वाली हूँ कि इस बार किस तरीके से असाइनमेंट में क्वेश्चन दिया गया है और आपको अपने असाइनमेंट को किस तरीके से प्रिपेयर करना है, किन किन बातों का ध्यान रखें ताकि आपके असाइनमेंट रिजेक्ट ना हो। लेकिन इससे पहले आपको मैं बता दूं, ये तो जुलाई 2024 में जितने भी फर्स्ट ईयर में यहाँ पर आपने एडमिशन लिया है, आपका सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का असाइनमेंट आया है, ठीक है। लेकिन रही बात जितने भी स्टूडेंट ने जुलाई 2024 में सेकेंड ईयर में सिलेबस यहाँ पर एडमिशन लिया है नए सिलेबस के अकॉर्डिंगली, तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि MHI 103 और MHI 109 का अभी तक असाइनमेंट पब्लिश हुआ है। 8, 10 और 11 ये तीनों अभी पब्लिश नहीं हुए। देखो इसके सामने अभी हमें ब्लू नज़र नहीं आ रहा ना, अभी ये ब्लैक है। जब ये ब्लू में हो जाएंगे तो आपके ये असाइनमेंट भी पब्लिश कर देंगे। इसके बाद दो असाइनमेंट और है आपके MGP और MPSC, वो भी असाइनमेंट अभी नहीं आए, इसलिए उन्होंने यहाँ पर मेंशन नहीं किया। जैसे ये अपलोड कर देंगे आपको स्क्रीन पर वो भी नजर आएगी। और जितने भी जुलाई 2024 में जिन्होंने एडमिशन लिया सेकेंड ईयर में, MHI 103, MHI 109 के जो असाइनमेंट है इस पे वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे जितने भी स्टूडेंट ने जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है, तो जुलाई 2024 वाले स्टूडेंट भी देखो, आप लोगों के पास भी टोटल यही छः सब्जेक्ट है। इन छः में से अभी हमारे पास सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का असाइनमेंट आया है, बाकी के पांच असाइनमेंट अभी नहीं आए हैं, तो आपके एग्जाम में असाइनमेंट आने में टाइम है। अब मैं आपको बता दूं, जितने भी स्टूडेंट ने जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है, आप लोगों को अपना असाइनमेंट जो है वो मार्च, अप्रैल, मई तब सबमिट करना है। मतलब मार्च से आप अपना असाइनमेंट सबमिशन करना स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर इसीलिए अभी आपको इतनी जल्दी बनाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब आप इसको बनाओगे तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है, आइए चलिए बात करते हैं।
तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास MHI 104 July 2024 में जितने भी स्टूडेंट ने एडमिशन लिया है उनका ये असाइनमेंट है। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आगे आने वाली वीडियोस के अपडेट आपको ऑन टाइम मिलते रहे। इग्नू का मैंने ऑलरेडी WhatsApp group बनाया हुआ है, उसको ज़रूर ज्वाइन करो। उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा ताकि इग्नू से रिलेटेड जो भी अपडेट हो आपको ऑन टाइम देखने को मिलती रहेगी। MHI 104 का जो ये असाइनमेंट है जुलाई 2024 वाले स्टूडेंट, आपको जब असाइनमेंट बनाना तो किन बातों का ध्यान रखना है वो देखो। देखो आपका असाइनमेंट हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में। देखो मैंने आपको पहले से बता दिया सॉल्व असाइनमेंट अवेलेबल है, किसी को भी चाहिए तो वो आप WhatsApp नंबर मैंने आपको दे रखा है, वो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में भी देखने को मिल जाएगा, उस पर आप WhatsApp मैसेज कर सकते हैं और बाकी की अपडेट ले सकते हैं, चाहे आपको क्लासेज लेनी हो, नोट्स लेना या फिर आपको असाइनमेंट चाहिए हो, ठीक है। देखो हमारा MHI 104 है, आपके इस सब्जेक्ट का नाम है पॉलिटिकल स्ट्रक्चर इन इंडिया, राजनीतिक संरचना, ठीक है। तो ये आपके भारत के राजनीतिक संरचना के ऊपर ये क्वेश्चन यानी 104 जो हमारा सब्जेक्ट है। अब आपको असाइनमेंट बनाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है उसे समझो। देखो यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चन दिए गए, आपको असाइनमेंट में 10 क्वेश्चन दिए जाते हैं, उन 10 में से आपको कोई भी 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के भी कुछ रूल्स हैं। 2 क्वेश्चन आपको सेक्शन ए से करना है, 2 सेक्शन आपको सेक्शन बी से करना है। बचा आपका कोई भी एक, तो एक आप चाहे सेक्शन ए से करो चाहे सेक्शन बी से, वो आपकी चॉइस। यहाँ पर जो असाइनमेंट का क्वेश्चन आपको दिया गया है इसमें 20 मार्क्स और 10 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। जो 20 मार्क्स का क्वेश्चन होगा और 10 मार्क्स, आप में से बहुत स्टूडेंट का ये भी डाउट होता है कि मैम किस तरीके से करना है 5 क्वेश्चन। देखो वो आपकी चॉइस है, आप सारे चाहो तो सारे 20 मार्क्स के क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर सकते हो, आप चाहो तो शॉर्ट नोट को क्वेश्चन करना है तो वो भी कर लो। कंपलसरी नहीं है कि हमें शॉर्ट नोट के क्वेश्चन भी करने ही हैं, वो आपके ऊपर है। आपको बस इन बातों का ध्यान रखना है कि 10 में से कोई भी 5 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, चाहे वो 20 मार्क्स का करो चाहे वो 10 मार्क्स का, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि यहाँ पर आपके वर्ड लिमिट कितनी होती है, तो 20 मार्क्स का अगर आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करो तो 500 वर्ड्स यानी कि 5 पेजेस में आपके आंसर यानी असाइनमेंट का जो आंसर राइटिंग आप लिखेंगे 5 पेजेस में होना चाहिए। और 10 मार्क्स का अगर आप अटेम्प्ट कर रहे हो तो 250 वर्ड्स होना चाहिए यानी 3 पेजेस में। जब भी आप असाइनमेंट प्रिपेयर करोगे तो इन वर्ड लिमिट का ध्यान रखना, इससे ना ज़्यादा पेजेस करने हैं ना इससे कम करने हैं। क्लियर हो गया। अब ये पेजेस किस तरीके से, मान लो कि ये हमारा एक पेज है असाइनमेंट का, तो ये एक ही पेज पर ये पहला पेज है और इसके बैक साइड पर दूसरा है, उस तरीके से काउंट करके आपको 5 पेजेस और 3 पेजेस बनाने हैं। तो जब भी आप अपने असाइनमेंट के पेजेस को खरीदेंगे तो वहाँ पर आपको पेज नंबर मेंशन करना है। तो टोटल मिलाकर अगर हम यहाँ पर देखें तो आप यहाँ पर कम 26 पेजेस ओवरऑल आपका जो असाइनमेंट है पूरे फाइव क्वेश्चन के लिए 26 पेजेस से ऊपर मत बनाना, उतना ही रखना है। 25 टू 26 ठीक है। ये नहीं हो कि ज़्यादा अच्छा मन हो गया हम लिखते ही जा रहे हैं, थर्टी पेज कर लिए तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ें बताती हूँ और क्या ध्यान रखना है, लेकिन पहले बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। देखो सबसे पहला क्वेश्चन ये है हमारा सेक्शन ए। सेक्शन ए में आप देख रहे हो कि आपके पास फाइव क्वेश्चन है। सेक्शन ए में जितने भी क्वेश्चन दिए सारे के सारे ट्वेंटी मार्क्स का दिया है, टेन मार्क्स का नहीं है। इसका मतलब अगर आप यहाँ से क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे तो फाइव हंड्रेड वर्ड्स में लिखना है, जिसमें आपको फाइव पेजेस में आपको आंसर को कंप्लीट करना है। अब वो आपकी चॉइस है कि आपको कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं। पहला क्वेश्चन है सातवाहन का स्टेट, यानी सातवाहन राज्य के बारे में आपको पूरा यहाँ पर बताना है। नेक्स्ट है आपको the process of state formation of Rajput. Rajput भी आए थे, आप सभी को पता है सेवन टू ट्वेल्व सेंचुरी का उनका टाइम पीरियड है, तो उनके समय पर जो हमारा उनका स्टेट फॉर्मेशन हुआ था उसके बारे में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिल्ली सल्तनत कैसे उसका स्टेट फॉर्मेशन बताना है। हमारे मॉडर्न हिस्टोरियंस ने उन्होंने क्या क्या देखा और क्या क्या चीज़ें बताई कि दिल्ली सल्तनत की स्टैब्लिशमेंट कैसे हुई, क्या हुआ, वो सब कुछ हमें इस क्वेश्चन में लिखना है। नेक्स्ट हम बात करें तो विजयनगर साम्राज्य के स्टेट फॉर्मेशन आपसे पूछा गया है और उसके बाद मालवा किंगडम। तो स्टार्टिंग के फाइव क्वेश्चन ये हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब बात आती है किस तरीके से करने, तो देखो पूरी कोशिश करना अपने असाइनमेंट की शुरुआत इंट्रोडक्शन प्रस्तावना से करना। फिर जो भी इन्होंने मेन क्वेश्चन पूछा है ना, मेन बॉडी यानी आपके स्टेट फॉर्मेशन राजपूत का, यहाँ पे तो स्टेट फॉर्मेशन है उसको करना है। और उसके बाद कॉन्क्लूजन यानी कि निष्कर्ष। देखो पूरी कोशिश करना कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ अपने असाइनमेंट में ब्लू और ब्लैक पेन के अलावा कोई थर्ड पेन का यूज़ नहीं करेंगे और ख़ास तौर से रेड और ग्रीन पेन का यूज़ नहीं करना है। अगर आपके असाइनमेंट में रेड और ग्रीन का एक भी मार्किंग वहाँ पर देखने को मिली तो आप सभी का असाइनमेंट रिजेक्ट कर दिया जाता है, आपके घर वापस भिजवा देंगे वो। और ऐसे कई स्टूडेंट के साथ हुआ है, आप में से कई ऐसे जो ऐसे पेन का यूज़ करते हैं जो थोड़ा बहुत रेड पेन की तरह दिख रहा होगा या ग्रीन की तरह, तो कोशिश करनी है कि आपको सिर्फ और सिर्फ ब्लैक और ब्लू पेन के अलावा कोई और पेन का यूज़ नहीं करना है। असाइनमेंट बनाते वक्त आप यस एक तो याद रखना कि आपकी राइटिंग एकदम नीट और क्लीन होनी चाहिए। अगर आपकी खुद की राइटिंग अच्छी नहीं है तो कोशिश करो कि किसी और से बनवा लो ताकि जिसकी हैंड राइटिंग अच्छी हो, क्योंकि असाइनमेंट आपको पता है आपके एग्जाम में थर्टी परसेंट मार्क्स असाइनमेंट के ही होते हैं। तो असाइनमेंट में अच्छे मार्क्स आ गए तो एग्ज़ाम में कम आएंगे, तो ओवरऑल क्या होगा कि यहाँ पर असाइनमेंट के मार्क्स को ऐड करके आप एक अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो असाइनमेंट में आपको इन बातों का ध्यान रखना है। चलो ये तो सेक्शन ए देख लिया। सेक्शन बी में देखो, सेक्शन बी में आपको चोल डायनेस्टी के बारे में बताना है। चोल डायनेस्टी, चोल साम्राज्य, उसके बाद पांड्या डायनेस्टी का प्रशासन कैसा था वो आपको बताना है, ठीक है। ये भी दोनों भी ट्वेंटी। देखो इस वाले असाइनमेंट में टेन मार्क का क्वेश्चन इन्होंने नहीं दिया, सारे के सारे ट्वेंटी मार्क्स के ही दिए। उसके बाद मुगल का प्रशासन कैसा था इसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, did the civil service under the colonial rule serve the function of being the steel frame of the empire. और लास्ट है आपका colonial north eastern India as an imperial frontier, ठीक है। तो ये दस में से कोई भी पांच क्वेश्चन बनाने हैं। अब बात आती है कि मैम क्या ये असाइनमेंट के क्वेश्चन एग्जाम के लिए हेल्पफुल होते हैं? बिल्कुल होते हैं। तो याद रखना जितने भी स्टूडेंट इस असाइनमेंट को प्रिपेयर करोगे, आप जो भी पांच क्वेश्चन के यहाँ पर सॉल्व करने वाले हो उसकी पीडीएफ बनाकर अपने पास रखना, क्योंकि वो आपके एज आ नोट्स काम आएंगे आपके एग्जाम के टाइम पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जब भी आप अपने असाइनमेंट को प्रिपेयर कर लो उसकी एक पीडीएफ बना करके अपने पास रख लो, ताकि असाइनमेंट सबमिट करने से पहले आपके पास इन सारे क्वेश्चंस के नोट्स अवेलेबल और एग्जाम टाइम पर यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन आए तो आप उसे सॉल्व कर पाओ। दूसरी बात कि आपको क्या करना है कि सारे जो पांच क्वेश्चन तो आपने अपने असाइनमेंट के बेस पर सॉल्व कर लिए, लेकिन जो बाकी के जो पांच क्वेश्चन आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं जो आपने अपने असाइनमेंट में सॉल्व नहीं कर रहे हो, उन्हें भी बाद में सॉल्व कर लेना एक सेपरेटली इस किसी भी पेज पे या कॉपी पर, ताकि वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में है तो आप वो सारी चीज़ें कर लो। आप में से कई ऐसे होंगे जितने भी बैच में होंगे, ठीक है, तो मैं आप में से बहुत सारे स्टूडेंट जो अभी वीडियो देख रहे होंगे जो हमारे पेड बैचेस में इंक्लूड होंगे, तो मैं आप सभी को बता दूं ये सारी चीज़ें मैं आपको क्लासेस में करवा दूंगी और इसमें क्वेश्चंस के आंसर किस तरीके से लिखने हैं ये सब कुछ हम कवर करेंगे, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट पेड बैचेस में आपको ज़्यादातर सोचने की नीड नहीं है, सब कुछ हम क्लासेस में कवर कर लेंगे कि आपको किस तरीके से अपने एग्जाम में अपने आंसर राइटिंग को लिखना है, असाइनमेंट के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है, ये सब कुछ मैं आपको क्लास में बताऊंगी। लेकिन उसके अलावा जितने भी स्टूडेंट पेड बैचेस में नहीं है, जो यूट्यूब चैनल पर है, आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स को है, इसको ज्वाइन कर लो और वहाँ पर अपने डाउट और क्वेरी को आप पूछ सकते हो। नहीं तो मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है history Edupoint, तो आप वहाँ पर भी जा कर के सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लो और अपने डाउट एंड क्वेरी को पूछ सकते हैं। तो ये सारे तरीके थे कि हमें असाइनमेंट, देखो अभी हमारे सिक्स सब्जेक्ट में से सिर्फ फर्स्ट ईयर के लिए एक ही असाइनमेंट आया है, तो ये बहुत सारे कंफ्यूज थे, ये सेकेंड ईयर के लिए नहीं है, ये फर्स्ट ईयर के लिए। ये इन्होंने उसमें इसलिए मेंशन कर दिया क्योंकि ये जुलाई 2024 का है।
इसीलिए 104 को उन्होंने वहाँ पर मेंशन किया है। बाकी की जैसे ही अदर सब्जेक्ट के असाइनमेंट अपलोड होंगे उसकी अपडेट आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलेगी। उसके लिए अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लो। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने अदर स्टडी ग्रुप में इसको शेयर करो ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो सके। चलिए एक बार इसको हिंदी में भी देख लेते हैं कि हिंदी में भी आपको किस तरीके से इसकी सारी पीडीएफ, ये असाइनमेंट की पीडीएफ आपको मेरे Telegram Channel पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको ज्वाइन कर लेना। ये दोनों असाइनमेंट की पीडीएफ मैं आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दूँगी। देखो अब देखते हैं आपके जितने भी हिंदी वाले स्टूडेंट हैं, है ये आपका MHI 104 ही, ठीक है, सेम चीज़ है। मैं दोबारा से एक चीज़ बता दूं कि असाइनमेंट बताने से पहले देखो आप लोगों को असाइनमेंट जितने भी जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है, आप लोगों को असाइनमेंट मार्च से सबमिट करना शुरू करना है। मार्च, अप्रैल और मई तक आप अपने असाइनमेंट को सबमिट कर सकते हो। तो अभी आपके पास बहुत टाइम है, अभी तो आपने एडमिशन लिया है, ठीक है, तो इन बातों का ध्यान रखना है। रही बात आपको ये रहता है कि मैम जब ये असाइनमेंट आया है बुक नहीं मिली कैसे बनाए, तो कोई बात नहीं, अगर आपको बुक नहीं मिली तो आप गूगल से भी असाइनमेंट को प्रिपेयर कर सकते हो, या फिर आपके गूगल पे भी ई बुक मिल जाती है इग्नू की, आप उसे वहाँ से भी पीडीएफ को ओपन करके अपने असाइनमेंट को प्रिपेयर कर सकते हो। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको घर में अगर इग्नू की बुक मिलेगी तभी आप इन चीज़ों को कर पाओगे, तो गूगल पे इनकी ई बुक भी अवेलेबल है, आप वहाँ से भी इस असाइनमेंट को प्रिपेयर कर सकते हो। अदरवाइज़ ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है कि इग्नू की बुक से ही असाइनमेंट बनाना है, ये सारे टॉपिक्स आप ऐसे भी बना सकते हो। सातवाहन राज्य पर आपके बारे में बताना है, राजपूतों के बारे में बताना है, आपको दिल्ली सल्तनत के बारे में लिखना है, ठीक है, विजयनगर के बारे में बताना है और आपके मालवा साम्राज्य के बारे में। और जो दूसरा पार्ट है उसमें चोल काल के बारे में बताना है, पांड्या काल के बारे में, मुगल के प्रशासन कैसा था औपनिवेशिक काल में, और आपके औपनिवेशिक उत्तर पूर्वी भारत के पहलुओं पर चर्चा करना है। तो यहाँ पर ये चीज़ें याद रखना, और ख़ास तौर से इस बार जो ये दो क्वेश्चन आपको नज़र आ रहे हैं असाइनमेंट में, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको कोशिश करो कि इसे पढ़कर जाना, क्योंकि एक ये नई चीज़ें हैं, क्योंकि नई नई चीज़ें, क्योंकि आपको पता है MHI 104 है, यहाँ पे आपका सिलेबस भी अब चेंज हुआ है, क्योंकि MHI 104 और 04 में बहुत फ़र्क है, क्योंकि कुछ चैप्टर इसमें से डिडक्ट किए गए हैं, कुछ चैप्टर को ऐड किया गया है। इस पर मैंने सेपरेटली वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट पर जाकर के चेकआउट कर सकते हो, सारे सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो ये थे आज की इंपॉर्टेंट अपडेट कि असाइनमेंट बनाते वक्त आपको किन बातों का ध्यान रखना है और किस तरीके से बनाना है असाइनमेंट, और ये गलतियां मत करना, नहीं तो असाइनमेंट रिजेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। बाकी solve assignment, notes, PAID CLASSES सब कुछ अवेलेबल है, उसके लिए आप इस WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो मैसेज के थ्रू और बाकी की अपडेट ले सकते हो। आशा करती हूँ आज की क्लास आपको हेल्पफुल रही होगी, और कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। तो चलिए स्टूडेंट, आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.